नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप पढ़ने में कमज़ोर हो या तेज़ हो, आप पढ़ने में चाहे जैसे भी हो, लेकिन आप अगर बोर्ड एग्जाम की copy में ये काम नहीं करोगे, बोर्ड एग्जाम की copy में पाँच काम नहीं करते हो तो टॉपर या अच्छे अच्छे स्टूडेंट के मार्क्स कम आ जाते हैं और वो फेल भी हो जाते हैं। ठीक है, ऐसे में आप की इस वीडियो में गजब की जानकारी आपके साथ शेयर करने वाला हूं। फिर क्या देखकर टीचर नंबरों की बारिश करेगा, यानी कि आपने अगर ये चीज़ अपने copy में कर लेते हो तो आपको नंबरों की बरसात होने वाली। तो इसके लिए हम आपको पांच चीज़ें बताऊंगा। ठीक है, पांचों चीज़ों को आप बारीकी से समझो। इसमें जो पहला टॉपिक नंबर है वो क्या है?
पहला जो बिंदु है कि आपने copy की शुरुआत कैसे किया है, यानी कि आपने copy को कैसे लिखा है और लिखने का जो सही तरीका है वो क्या है। और टिप्स दो दूसरा देखता है कि टीचर copy में क्या देखकर खुश हो जाता है और क्या देखकर फेल कर देता है, और टीचर छात्रों को किस सिचुएशन में या किस स्थिति में फेल कर देता है। और आप तीसरी जो बात है वो है कि क्या जिस प्रश्न का उत्तर नहीं पता है उसका आंसर नहीं लिखना चाहिए, या जिस क्वेश्चन का आंसर आधा पता हो उसे छोड़ देना चाहिए। और जो चौथा टॉपिक है, क्या copy में पैसा रखने से नंबर मिलता है क्या। इसके बाद आपको ये ध्यान देना है, अगर आपको पेपर में पहला, दूसरा, तीसरा क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है तो आपको फिर कहाँ से शुरुआत करनी है। तो एक एक बिंदु को आप ध्यान से समझ लो। अगर आप ये गलती बोर्ड Exam Mein नहीं करोगे तो आज से आपको कोई फेल नहीं कर सकता, क्योंकि छात्रों की लापरवाही ही छात्रों को फेल कराने को टीचर को मजबूर करती है, क्योंकि टीचर कभी नहीं चाहता कि अपने पेन से किसी छात्र को फेल कर दे। तो देखो, जो आपको copy की शुरुआत कैसे करनी है, ठीक है, तो मैं आपके लिए कुछ टॉपरों की copy आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको copy की इस तरह से लिखना है, ठीक, कुछ इस तरह से लिखना है, प्रश्नोत्तर संख्या डालकर लिखना है। ये कुछ टॉपर अपने छात्र जो होते हैं अपने copy में ये इन पॉइंटों पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि आपने कहाँ पे ब्लैक पेन का यूज किया है और कहाँ पे स्केच का यूज किया है, और क्वेश्चन के आंसर को जो लिमिट होता है उसको तो क्रॉस नहीं किया है। अगर आप क्रॉस कर देते हो तो आपको ज़्यादा नंबर नहीं मिलता, ठीक है, ज़्यादा आंसर लिखने से ज़्यादा नंबर नहीं मिलता, जितना कहा गया उतना ही लिखना है। वर्ड लिमिट का आपको बोर्ड Exam Mein आपने ध्यान दिया है कि नहीं, copy लिखने की जो सही तरीका उसको फॉलो किया है कि नहीं। आप जब भी copy लिखो तो आप कोशिश होनी चाहिए कि copy में प्रश्न का उत्तर बिल्कुल सीरियल से करना है, ठीक है। अगर आपको पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन नहीं आता तो सातवां क्वेश्चन आता, पांचवा क्वेश्चन आता, वहीं से आपको लिखना है। लेकिन जो टीचर खुश होता है ना, वो सीरियल से करने पर खुश होता है, बट आपको नहीं आता तो आपको जहाँ से क्वेश्चन का आंसर आता है वहीं से आपको अपने copy की शुरुआत कर देना। और टीचर आपकी copy में क्या देखता है, ठीक है, टीचर आपकी copy में देखता है कि बच्चे ने क्वेश्चन कैसे लिखा है, सही तरीका को फॉलो किया है कि नहीं, जितने भी क्वेश्चन लिखे उसको खंड लिखा है कि नहीं, कि खंड अ का है, खंड ब का है, प्रश्नोत्तर संख्या पाँच के क का उत्तर है। तो देखो यही सब चीज़ें देखता है और देखता है, और दूसरी चीज़ें देखता है कि आपकी हैंड राइटिंग कैसी है। देखो अगर आपकी हैंड राइटिंग थोड़ा पुअर है ना, तो आप जब भी बोर्ड Exam Mein लिखो तो लिखते समय एक पेन की शब्दों से शब्दों के बीच की दूरी रखनी है, एक पेन की। अगर आप ऐसे करते हो और आपकी हैंड राइटिंग एक एवरेज हैंड राइटिंग है, यानी बिल्कुल ख़राब नहीं और ना ही बिल्कुल अच्छा, ठीक है, मिडिल में है, तो आप जान लो कि बोर्ड Exam Mein आपकी एक भी नंबर टीचर नहीं काटने वाला है। हाँ, अगर बात कर लेते हैं कि आपको कोई भी क्वेश्चन के आंसर आधा आता हो या बिल्कुल नहीं पता है तो उसके आंसर आपको कैसे लिखने हैं, ठीक है। तो देखो आपको सबसे पहले तो बोर्ड Exam Mein एक भी क्वेश्चन को छोड़ना नहीं, नहीं आल क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना। अगर आधा आ रहा है कोई भी क्वेश्चन का आंसर तो उसे लिखना है, ठीक है। अगर उससे रिलेटेड कुछ भी कीवर्ड हो या अपने शब्दों में आप जानते हो तो उसे थोड़ा सा बनाकर पूरा लिख सकते हो। हाँ, जो भी क्वेश्चन का आंसर आपको बिल्कुल भी नहीं पता है उसके क्वेश्चन के आंसर आपको कैसे लिखना है। जिस क्वेश्चन के आंसर आपको बिल्कुल भी नहीं पता है ना, तो आपको क्या करना है कि आपको उस चैप्टर से रिलेटेड, ठीक है, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड या आप उस चैप्टर से रिलेटेड क्लास में कुछ भी सुने हो कीवर्ड, आप उसमें लिख दो, अपने शब्दों में लिख दो, लेकिन लिख दो। अगर आप कुछ भी लिखे रहोगे ना, कोई भी टीचर कभी ये नहीं चाहता किसी हम बच्चे के फ्यूचर को ख़राब करें, ना ही फेल करें। उसके सामने एक ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ से वो सब तरफ से मजबूर होकर ही आपको फेल करता है। और आप बात कर लें कि आपको बोर्ड Exam की copy में ना ये चीज़ें देखता है टीचर कि आपको कोई भी गलत चीज़ें नहीं लिखना है। जैसे कोई बहुत सारे छात्र होते हैं, क्वेश्चन का आंसर ना आने पर वो क्या करते हैं, एक प्रेम पत्र उसमें लिख देते हैं जिससे प्यार किए होते हैं, लव स्टोरियाँ लिख देते हैं, गलत चीज़ें लिख देते हैं, कसम लिख देते हैं कि सर मैं आपका पैर पकड़ता हूँ, आप मुझको पास कर दीजिए, आपको मैं बीस हज़ार रुपया पहुँचवा दूंगा, दस हज़ार रुपया पहुँचवाऊंगा। ऐसा लिखने से टीचर कभी ज़िंदगी में आपको पास नहीं करेगा जब तक आप copy में कुछ नहीं लिखोगे। जैसे मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ, ये देख सकते हो आप कि ये कुछ स्टूडेंट की, नालायक स्टूडेंट की copy है जो कि Exam की copy में कुछ इस तरह की हरकतें करता है जो कि टीचर की बिल्कुल खिलाफ है और टीचर को एक नेगेटिविटी प्रदान करती है, ठीक है।
और हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक की कि बोर्ड Exam Mein पैसे रखने के क्या फ़ायदे हैं, ठीक है। वैसे तो बोर्ड Exam Mein copy में पैसा रखना बिल्कुल इलीगल है, ठीक है, पैसा रखना कानूनन अपराध है। टीचर चाहे तो आपकी
आपके खिलाफ कार्रवाई भी कर सकता है। तो ऐसे में पैसा आपको बोर्ड Exam Mein नहीं रखना है, ठीक है, बिल्कुल इलीगल है। टीचर पैसा तो रख लेता है लेकिन उसकी बदले आपको एक भी नंबर नहीं देता है। तो आपको बोर्ड Exam की copy में पैसे बिल्कुल भी नहीं लगाने हैं।
जिन चीज़ों को अपने बोर्ड की copy में अप्लाई करते हो तो आप कभी ज़िंदगी में फेल नहीं हो सकते, ये मेरी गारंटी।